नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel PLCRD HAM Education के अंदर। साथियों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लेके आया हूँ पशुधन सहायक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का ओवरऑल वीडियो नंबर तिरालीस, जो कि पशुपालन प्रचार शिक्षा सब्जेक्ट से लिया गया है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा ले, जिससे कि आप पशुधन सहायक की पल पल की न्यूज़ के लिए अपडेट बने रहे। साथ में वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलते हैं अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की ओर। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, फ्लैश कार्ड की साइज प्राय होती है। तो फ्लैश कार्ड की जो साइज होती है नौ बाई बारह इंच होती है, ए ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्र में प्रसार शिक्षा का सबसे अच्छा साधन है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में प्रसार शिक्षा का सबसे अच्छा साधन पंपलेट और सूचना पट, यानी इसके अंदर ए व बी सी ऑप्शन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कठपुतली ड्रामा, नुक्कड़ नाटक आदि किस प्रकार के प्रसार साधन है? तो ये दृश्य श्रव्य प्रकार के साधन है, डी ऑप्शन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री जसवंत प्रदर्शनी एवं पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो यह भरतपुर जिले के अंदर आयोजित किया जाता है, डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि विभाग के टोल फ्री नंबर, कृषि विभाग के टोल फ्री नंबर अट्ठारह डबल जीरो अट्ठारह जीरो पंद्रह इक्यावन है, तो ये सी ऑप्शन आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री रामदेव पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? श्री रामदेव पशु मेला है जो नागौर जिले के अंदर आयोजित किया जाता है, सी ऑप्शन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोमती सागर पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? गोमती सागर पशु मेला झालरापाटन झालावाड़ के अंदर आयोजित किया जाता है, ए ऑप्शन। श्री बलदेव पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो यह मेड़ता सिटी नागौर जिले के अंदर आयोजित किया जाता है, बी ऑप्शन आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री मल्लीनाथ पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो श्री मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा बाड़मेर के अंदर आयोजित किया जाता है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2012 में कौन सी पशु गणना की गई थी? वर्ष 2012 में जो पशु गणना की गई थी वह उन्नीसवीं पशु गणना थी और 2017 जुलाई 2017 से 20वीं पशु गणना प्रारंभ की गई है, तो A option answer. Next question है, पशुधन उत्पादन में सर्वेक्षण किया जाता है। पशुधन उत्पादन में मांस का, अंडों का व दूध का सर्वेक्षण किया जाता है, उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सबसे अच्छा प्रदर्शन है? तो इनमें से सबसे अच्छा प्रदर्शन संयुक्त है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौशालाओं का पंजीकरण कौन सा विभाग करता है? गौशालाओं का पंजीकरण पशुपालन विभाग करता है, बी ऑप्शन आंसर है।
नकारा सांड या बछड़ा बधियाकरण परियोजना के अंतर्गत पशुपालकों को पशु बधियाकरण कराने के लिए प्रति पशु पचास रुपये नगद भुगतान किया जाता है। तो इसके अंदर बी ऑप्शन होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रचार शिक्षा है। प्रचार शिक्षा एक अनौपचारिक और औपचारिक दोनों ही प्रकार की शिक्षा है, तो सी ऑप्शन आंसर है। नेक्स्ट, फोल्डर कितने पृष्ठ का होता है? तो फोल्डर तीन या तीन से अधिक पृष्ठों का होता है, सी ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गुण नेता में होना चाहिए? तो इनमें से समूह के सभी सदस्यों को परिवार का सदस्य मानता हो, ये गुण होना चाहिए। नया कार्य सीखने और करने को तैयार हो, नेता ईमानदार व चरित्रवान हो तथा समूह का विश्वास पात्र हो। तो उपरोक्त सभी गुण नेता के अंदर होने चाहिए, डी ऑप्शन आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतियोगिता में भाग लेने वाली गाय में कौन सा गुण नहीं होना चाहिए? प्रतियोगिता में भाग लेने वाली गाय के अंदर अनजान व्यक्ति को मारने का गुण नहीं होना चाहिए। पशु नस्ल, पशु शुद्ध नस्ल का हो, गाय का अयन अच्छे आकार का हो, दुग्ध का सिरा प्रोमेंटेस होनी चाहिए। तो ये सभी गुण गाय के अंदर होने चाहिए। अनजान व्यक्ति को मारने का गुण प्रतियोगिता में भाग लेने वाली गाय में नहीं होना चाहिए, तो डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शो में ले जाने के लिए पशु की तैयारी के लिए कौन सी क्रिया महत्वपूर्ण है? शो में ले जाने के लिए पशु की जो तैयारी की जाती है वह पशु स्नान, तौलिए से पोंछना, खुर और सींग काटना तथा उन पर तेल लगाना, पशु शरीर को मालिश करना, उपरोक्त सभी तैयारियां महत्वपूर्ण है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है, सांड रजिस्ट्रेशन के लिए कौन सी सूचना आवश्यक है? सांड रजिस्ट्रेशन के लिए पशुपालक का नाम एवं पूरा पता होना चाहिए, सांड की नस्ल, जन्मतिथि और उम्र होनी चाहिए, सांड के परिवार और प्रो, प्रोजेनी का रिकॉर्ड होना चाहिए। तो उपरोक्त सभी सूचनाएँ आवश्यक है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसार शिक्षा का चतुर्थ पायदान है। प्रचार शिक्षा का चतुर्थ पायदान सहमति पूर्णतः प्रभावित होना है, तो इसके अंदर बी ऑप्शन आंसर होगा। नेक्स्ट है, प्रचार शिक्षा का पंचम पायदान है। प्रचार शिक्षा का पंचम पायदान का कार्यान्वयन प्रयोग में लेना, ए ऑप्शन। और नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रचार शिक्षा का अंतिम और छठा पायदान संतुष्टि है। प्रचार शिक्षा के टोटल छह पायदान हैं। सबसे पहला पायदान है ध्यान आकर्षित करना, और दूसरा पायदान है रुचि, तीसरा है कार्य करने की इच्छा जागृत होना, और जो चौथा पायदान है सहमति पूर्णतः प्रभावित होना, और पांचवा है कार्यान्वयन प्रयोग में लेना, और छठा है संतुष्टि। तो प्रचार शिक्षा के छह पायदान है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। नेक्स्ट है, कौन सी कृत्रि-, कौन सी विधि कृत्रिम गर्भाधान की परिधि में नहीं आती?
इस विधि में स्वयं सांड का वीर्य एकत्र किया जाता है। यह कृत्रिम गर्भाधान की परिधि में आती है। वीर्य को मादा के सर्विक्स या गर्भाशय में यंत्रों के द्वारा स्थापित करना, यह भी कृत्रिम गर्भाधान की विधि है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी नेक्स्ट पॉइंट इसमें यह निश्चित करना होता है कि इस पद्धति में पूर्ण स्वच्छता रखी जाए, यह भी कृत्रिम गर्भाधान की विधि है। किसान कहीं से भी सीमन खरीद कर स्वयं कृत्रिम गर्भाधान कर सकता है, यह कृत्रिम गर्भाधान की विधि के अंतर्गत नहीं आता। तो इसके अंदर डी ऑप्शन आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा तथ्य आर्थिक लाभ का नहीं है? इनमें से मुर्गों का लड़ना आर्थिक लाभ का आर्थिक लाभ का उद्देश्य नहीं। इसमें से पशु उत्पादन जैसे दुग्ध, मांस, अंडा आदि का मानव आहार के रूप में प्रयोग करना आर्थिक लाभ है। पशु का श्रम के रूप में प्रयोग आर्थिक लाभ की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। पशु से प्राप्त खाद्य का फसल उत्पादन में प्रयोग, यह भी आर्थिक लाभ के लिए आवश्यक पॉइंट है। तो मुर्गे का लड़ना आवश्यक पॉइंट नहीं है, तो डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, वर्तमान में कुक्कुट विकास हेतु पशुपालन विभाग किस कार्य हेतु चूजे दे रहा है? तो ये बैकयार्ड के लिए दे रहा है। ए ऑप्शन है। पशु पोषण आहार प्रयोगशाला स्थापित है। काफी अच्छा क्वेश्चन है। पशु पोषण आहार प्रयोगशाला जामडोली जयपुर के अंदर स्थापित की गई है। ए ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रादेशिक पशु चिकित्सा इकाई, प्रादेशिक पशु चिकित्सा जैविक इकाई पर क्या कार्य होता है? तो प्रादेशिक पशु चिकित्सा जैविक इकाई पर संक्रामक रोगों का टीका बनाने का कार्य होता है। बी ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतवर्ष में दुग्ध उत्पादन में राजस्थान का नंबर कौन सा है? तो भारतवर्ष में दुग्ध उत्पादन में राजस्थान का सेकंड स्थान है, बी ऑप्शन। प्रथम स्थान पर यूपी है भारत में दुग्ध उत्पादन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र मखदूम मथुरा यूपी के अंदर स्थित है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सीमन बैंक स्थापित है। राजस्थान के अंदर प्रथम सीमन बैंक है वो बस्सी जयपुर के अंदर स्थापित किया गया था और जो सेकंड सीमन बैंक है वो मंडोर जोधपुर के अंदर है। तो इसके अंदर A option answer, C option answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा राज्य स्तरीय पशु मेले कौन से जिले में लगते हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। सबसे ज़्यादा राज्य स्तरीय पशु मेले हैं जो नागौर जिले के अंदर आयोजित किए जाते हैं। नागौर जिले के अंदर तीन राज्य स्तरीय पशु मेले का आयोजन किया जाता है। तो इनमें से जो तीन राज्य स्तरीय पशु मेले हैं उनमें प्रथम है श्री रामदेव पशु मेला नागौर, सेकंड बलदेव पशु मेला मेड़ता सिटी नागौर और तीसरा वीर तेजाजी पशु मेला परबतसर नागौर। तो तीन राज्य स्तरीय पशु मेले नागौर जिले के अंदर आयोजित किए जाते हैं, लगते हैं। तो बी ऑप्शन आंसर काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, वर्ष 2012 की पशु गणना के आधार पर राजस्थान में घोड़ों व टट्टुओं की संख्या है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। वर्ष 2012 की पशु गणना के आधार पर राजस्थान में घोड़ों व टट्टुओं की संख्या है सैंतीस हजार सात सौ, ए ऑप्शन आंसर है। और ये दो हज़ार दो हज़ार सत्रह की जो पशु गणना थी, बीसवीं पशु गणना, उसके हिसाब से जो आंकड़े आए हैं उनमें घोड़ों और टट्टुओं की जो संख्या है वो जीरो पॉइंट चौंतीस मिलियन है, यानी कि चौंतीस हजार संख्या है। तो इसके अंदर दस पॉइंट पिचासी परसेंट की कमी आई है और यह राजस्थान है जो तीसरे स्थान पर है घोड़ों की संख्या के, तो इसके अंदर ए ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, वर्ष 2012 के अनुसार राजस्थान में कुल पशुओं की संख्या है। वर्ष 2012 के अनुसार राजस्थान में कुल पशुओं की संख्या है जो पाँच पाँच सौ सतहत्तर लाख है, यानी कि सत्तावन पॉइंट सात मिलियन। 2012 की गणना के अनुसार राजस्थान में कुल पशुओं की संख्या, और ये दूसरे स्थान पर है। और 2019 के जो आंकड़े आए हैं उनमें राजस्थान में कुल पशुओं की संख्या छप्पन पॉइंट आठ मिलियन है, सेकंड स्थान पर, और इसके अंदर एक पॉइंट छः छः परसेंट की कमी आई है। नेक्स्ट है, राजस्थान अंडा उत्पादन में कौन सी रैंक में है? तो राजस्थान अंडा उत्पादन में चौदहवीं रैंक पर है, सी ऑप्शन। और राजस्थान दुग्ध उत्पादन में कौन से रैंक पर है? राजस्थान दुग्ध उत्पादन में द्वितीय रैंक पर है, प्रथम पे यूपी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान ऊन उत्पादन में कौन सी रैंक पे है? तो राजस्थान ऊन उत्पादन में प्रथम रैंक पे है, प्रथम स्थान पर है, ए ऑप्शन आंसर होगा। तो दोस्तों ये थे आज के वीडियो के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि मैं जितने वीडियो लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए और आप वीडियो पर तुरंत एक्टिव हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।